तो चाहें आपका बजट 20,000 है या चाहें 40,000 है या चाहें आपको अपने किसी भी यूज के लिए निव लेप्टॉप ले रहा है तो आपके बजट के एकोर्डिंग जो सबसे बेस्ट लेप्टॉप है वो आपको इस वीडियो में जरूर मिलेगा और मैंने सरिफ उनी लेप्टॉप को इंक्लूड किया है जो की एडवांस्ड है जिनमें रैम एंड स्टोरिज दोनों चीज़ें एक्सपेंडेबल हैं तो इन फ्यूचर अगर आपको रैम या स्टोरिज बदलनी है तो आपको निव लेप्टॉप ना लेना पड़े तो बस जानने के लिए आपको इतना करना है कि इस वीडियो को पूरा लास तक देखना है सबसे पहले लो बजट से स्टार्ट करते हैं अराउंड 20,000 रूपीर तो इस अभीता कॉस्मॉस 2-1 लेप्टॉप तो कोई भी प्रोफेशनल काम करने के लिए 20,000 के बजट में ये इसको टेबलेट की तरह यूज़ कर लो और जब मरजी लेप्टॉप की तरह इसमें 11.6 इंच की फुल एच डी एंटी क्लियर IPS डिस्प्ले मिलती है इसमें इंटेल सेलेरोन N4000 प्रोसेसर मिलता है जिसकी बेस स्पीड 1.1 गीगाहर्ट एंड मैक्स स्पीड अप्टू 2.4 प्रोसेसर में 2 कोर्स एंड 2 थ्रेट्स है रैम की बात करें तो 4GB की DDR4 रैम एंड 64GB की EMMC स्टोरेज मिलती है इसमें इंटेल UHD इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है एंड इसमें आपको विंडो 10 प्री इंस्टॉल मिलेगी विद लाइफ तैम वेलिटी काफी लाइट वेट है वन किलोग्राम इसका वेट है लगबग 6 गंटे का बैटरी बेकप मिलेगा लैपटोप में 2 कैमरेज हैं फ्रेंट एंड बेक बोथ साइड पर सो फॉर यो प्रोफेशनल यूज इस इस बेस लैपटोप फोर यू और इसका जो बेस्ट बाइंग डिसकाउंटेड लिंक ह वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है नाउ दा बेस्ट लैपटोप अंडर 25,000 रुपीज ये भी एक अभीता का लैपटोप है अभीता इसेंसियल रिफ्रेस लैपटोप में एक 14 इंच की IPS एंटी ग्लेयर डिस्पले है इसमें इंटेल का सेलेरोन N4020 प्रोस 4GB की DDR4 RAM है एंड 256GB की सूपर फास्ट SSD स्टोरेज में आपको मिलेगा मींस इस लैपटोप में आपको कोई भी स्पीड इशू नहीं आने वाला है इसमें इंटेल के 600 इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स हैं एंड विंडोस 10 आपको प्री इंस्टॉल मिल जाएगी विद पावर्स का बैटरी बैकप है एंड 1300 ग्राम इसका वेट है इसकी बेस्ट बात है इसकी टू इयर्स की वारंटी जो आपको इस बजट के किसी और लेप्टॉप में देखने को नहीं मिलेगी सो और देखा जाए तो यह बेस्ट लेप्टॉप है 25,000 अगर आपका बजट है तो यह जो दौनों लेप्टॉप मैंने बताए हैं वो आपको रेगॉलर यूज के लिए बैस्ट हैं लाइक नेट सफरिंग, ओनलाइन स्टेडी कर सकते हो, MS Office Accounting कर सकते हो लेकिन आप इन लेप्टॉप में कोडिंग, एडिटिंग या गेमिंग करना चाहते हो तो मैं इनक 2.6 इंच वाला लेप्टॉप है, इसमें फुल साइज HP डिस्पले मिलता है, प्रोसेसर की बात करें तो इसमें AMD 3rd Generation Ryzen 3250U प्रोसेसर मिलता है, जिसकी बेस स्पीड 2.6 GHz एंड मैक्स स्पीड इस अप तो 3.6 GHz, प्रोसेसर में 2 कोर्स एंड 4 थ्रेट्स हैं, इसमें 4 GB of DDR4 RAM है, जिसे आप 16 GB तक expand कर सकते हो, इसमें एक extra slot मिलेगा, to expand your RAM, प्लस इसमें storage भी expandable है, 1 TB 1500 RPM की HDD मिलेगी, एंड इसमें extra slot दिया गया है, तो इसमें आप एक SSD लगाना चाते हो, then आप इसमें लगा सकते हो, एंड इसमें आपको एक full size keypad मिलता है, with numpad, इसमें आपको Windows 10 pre install मि जाएगी, with lifetime validity, and उसी के साथ, आपको इसमें MS Office 2019 भी pre install मिलेगा, और वो भी आपको lifetime validity के साथ मिलेगा, AMD Redon Vega 3 graphics, and लगबग 5 घंटे का battery backup मिलेगा, इसका weight लगबग 1700 gram का है, तो आप इसको consider करें, around 30,000 के budget में ये सबसे best laptop है, but अगर आपको Intel का ही processor चाहिए, then same specification में एक और laptop है, which is Acer Aspire 3, दौनों की specification एगदम same है, बस processor का difference है, उसका link मैंने नीचे description में डाल दिया है, जो भी आपकी choice हो, you can buy it, so now best laptop under 40,000 रुपीज, तो 40,000 के budget में powerful processor मिलने start हो जाते हैं, so I have chosen for you is Acer Aspire 5, इसमें Intel Core i3 11th generation का processor है, processor में 2 cores and 4 threads हैं, जिसकी base speed है 1.7 GHz and max speed is up to 4.1 GHz, laptop में 4 GB of DDR4 RAM है, जो 12 GB तक आप expand कर सकते हो, and 256 GB की M.2 NVMe SSD storage है, जिससे की laptop की speed काफी best हो जाती है, लेकिन आपको इसमें SGD use करना है, तो आप इसमें वो भी लगा सकते हो, उसके लिए भी slot दिया गया है, and ये 2 TB तक की SGD को support करेगा, इसमें 4 GB की Intel Ultra High Definition की integrated graphics है, and इसमें Windows 10 pre-install मिल जाता है with lifetime validity, and इसमें MS Office भी pre-install मिल जाएगा with lifetime validity, and एक और चीज है, इस laptop में आपको Wi-Fi and Bluetooth इन दोनों का latest version मिलेगा, Wi-Fi 6 and Bluetooth 5.1, laptop में 5-6 गंटे का battery backup मिल जाएगा, इसका weight है 1600 gram, इसमें आपको full size with numpad keypad मिलता है, जो कि एक backlit keyboard है, so in this budget, this is the best choice to do all your tasks, अच्छा इस laptop के मैं आपको two alternative option भी बता देता हूँ, इसी budget में, first is HP-15S and second one is Dell Inspiron 3505, HP-15S में आपको same specification मिलेगा, बस the main difference is कि इसमें आपको 8 GB की RAM मिलेगी and backlit keypad नहीं मिलेगा, and Dell Inspiron की बात करें, तो अगर आपको Ryzen processor में कोई laptop चाहिए, इस price range में तो ये best laptop है, क्योंकि इसमें 1 TB HDD plus 256 GB का SSD दोनों का combination मिलता है, इन सभी laptops का best buying link मैंने नीचे description में डाल दिया है, आप वहाँ से जाके इनको check out कर सकते हो, so guys ये थे best laptop in your budget for coding, gaming, editing and all, आपको इन में से कौन सा अच्छा लगा, मुझे नीचे comment में ज़रूर बताए, वीडियो अगर पसंद आया हो, तो like करें, चैनल को please subscribe करें, मुझे support करने के लिए, आप से फिर से मिलता हूँ किसी new वीडियो में, तब तक के लिए take care,